So hi friends, welcome to Biostudy with Nikhil YouTube channel. Here we learn biology in simple way. So स्वागत है आप सभी का bio study with Nikhil YouTube channel पे। यहाँ पे हम सीखते हैं biology एक simple वे के अंदर, ठीक है। तो Maharashtra state board new syllabus हम देख रहे हैं ऑफ Class11th Chemistry का। तो अभी, अभी, अभी मैंने पहले ही बताया कि यहाँ पर हम biology सीखते हैं, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आए कि सर आप chemistry भी पढ़ाओ, तो अभी हम chemistry भी पढ़ाएंगे इस चैनल के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर अभी जो है Class11th का chemistry भी पढ़ाया जाएगा। और चैप्टर नंबर हम फर्स्ट देख रहे थे जिसका नाम है Some Basic Concept of Chemistry, और इसका पार्ट फर्स्ट जो है वो अच्छे से अपलोड हो चुका है, पास पार्ट सेकंड भी हो चुका है अपलोड, पार्ट थर्ड भी हो चुका है। फर्स्ट पार्ट देखो, उसके बाद सेकंड पार्ट देखो, फर्स्ट देखोगे तभी सेकंड समझ में आएगा, उसके बाद थर्ड देखोगे तो थर्ड समझ में आएगा, एंड आफ्टर that ये जो फोर है ये कंटिन्यू करो मेरे साथ। अगर ऐसा देखोगे तो हंड्रेड परसेंट चैप्टर फर्स्ट आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। इसमें आउट ऑफ मार्क लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता, because detail पढ़ा है, लाइन टू लाइन पढ़ाया है और फिर बेस्ट नोट्स के साथ पढ़ाया है, ठीक है। नोट्स पे भी जो है यहाँ पर कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, एक अच्छे से अच्छे नोट्स प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो यह है इसका पार्ट फोर चैप्टर नंबर फर्स्ट का। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe करो एंड साथ ही साथ जो बेल आइकन है उसको भी हिट करो, because ये नोटिफिकेशन प्रोवाइड करेगा आपको जब हम फ्यूचर में न्यू वीडियोस को अपलोड करेंगे तब। उसके साथ ही साथ आप मुझको इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो अगर आपको कोई भी डाउट है Class11th Biology या फिर chemistry से रिलेटेड। उसके साथ ही साथ आप हमारा यहाँ पर Telegram group भी ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पर लगभग टू थाउजेंड स्टूडेंट ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं because वहाँ पे नोट्स मिलते हैं, ठीक है। तो ये जो है वो सिंपल में है हमारा chapter number first Some Basic Concept of Chemistry. अभी इस पार्ट फोर को स्टार्ट करते हैं। तो देखो इसके अंदर हमको क्या पढ़ना है। इसके अंदर हम पढ़ेंगे law of conservation of mass, ठीक है। इसके अंदर हम लॉ पढ़ेंगे, सबसे पहला लॉ पढ़ेंगे law of conservation of mass. तो मैंने आपको जो है पहले ही बताया था कि फिफ्टी परसेंट जो इन्फॉर्मेशन होती है, ठीक है, फिफ्टी परसेंट की इन्फॉर्मेशन वो उसके नाम में ही मिल जाती है। तो यहाँ पर कैसे देखो, लॉ ऑफ कंजर्वेशन, कंजर्वेशन बोले तो कुछ ना कुछ इसको सेव करना, ठीक है। कंजर्वेशन बोले तो क्या होता है, सेव करना, बचाना। इसका ये क्या है, मास है, ठीक है। मास क्या होता है, ये जो है ये हमारा सर्कल है और इसके अंदर हमने मिट्टी डाल दी, ठीक है। ये पूरी की पूरी मिट्टी जो है ये इसका हो गया मास, ठीक है। एंड यहाँ पर हमारा क्या है, law of conservation of mass, ठीक है। तो law of conservation of mass मतलब कि इसके अंदर क्या हो रहा है, कुछ ना कुछ सेव हो रहा है, लेकिन क्या सेव हो रहा है, तो मास सेव हो रहा है, मतलब कि सिंपल में है। तो अभी देखो फिफ्टी परसेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल गई है। अभी देखो इसका स्टेटमेंट, सीधा स्टेटमेंट के ऊपर जाते हैं।
Mass can neither be created nor be destroyed. जो मास होता है, मैंने आपको बताया मास एंड वेट, वेट क्या है तो सिंपल में अगर बलून के अंदर हमने एयर डाला, ठीक है, बलून को जो है यहाँ पर बड़ा किया, उसके अंदर एयर डाला, जो एयर उसके अंदर है ये हो, हो गया उसका मास, और उसको एयर के साथ ही साथ वो बलून अगर किसी हम मेजरमेंट के ऊपर ले जाएंगे और जो ग्राम के अंदर उसका वेट निकल के आएगा, जो ग्राम के अंदर हम मेजर करेंगे वो होगा उसका वेट। मास क्या है तो वो बलून के अंदर कितनी एयर है वो है उसका मास, ठीक है। तो मास नेदर बी क्रिएटेड, मतलब कि मास को हम क्रिएट नहीं कर सकते, neither be created nor be destroyed, और उसको डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते। मतलब मास क्रिएट भी नहीं होता और मास को हम डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते। मतलब कि मास क्या होता है, सेव होता है, मतलब उसको हम डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते और हम उसको क्रिएट भी नहीं कर सकते। ये होता है हमारा law of conservation of mass का statement. Okay, mass can neither be created nor be destroyed. So ये क्रिएट भी नहीं होता है, डिस्ट्रॉय भी नहीं होता, मतलब क्या होता है, कंजर्व होता है, सेव होता है, ठीक है। So father of modern chemistry इनको हम बोलते हैं, वो है एंटोइन लेविसर, ठीक है। एंटोइन लेविसर कौन है तो फिर father of, father of modern chemistry. Okay, father of modern chemistry हम किसको बोलते हैं, एंटोइन लेविसर। सो इनका वर्क कब था, 1743 टू 1794 के अंदर इन्होंने जो है अपना काम किया। परफॉर्म मेनी एक्सपेरिमेंट, इन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए। एंड यहाँ पर बताया इन्होंने कि क्या होता है total mass of reactant, reactant के अंदर जो मास है, रिएक्टेंट क्या, तो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करने वाले जो एलिमेंट होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, तो रिएक्टेंट बोलते हैं, ठीक है। तो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करने वाले जो एलिमेंट्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, तो रिएक्टेंट्स बोलते हैं। और जो रिएक्शन हो जाने के बाद मिलता है, ठीक है, रिएक्टेंट जो कंबाइन हो जाने के बाद मिलता है वो होता है प्रोडक्ट। हमको पता है रिएक्टेंट हम लेफ्ट साइड में लिखते हैं और जो प्रोडक्ट होता है वो राइट साइड में लिखते हैं। तो अभी देखो टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट, जितना मास रिएक्टेंट का होगा उतना ही यहाँ पर मास होगा प्रोडक्ट का। मतलब कि ये है हमारा एच टू प्लस इसके साथ हमने लिख दिया ओ, मतलब एच टू एक एलिमेंट है, ऑक्सीजन एक एलिमेंट है, दोनों कंबाइन होके बन गया एच टू ओ, और ये है हमारा प्रोडक्ट, ये है हमारा दोनों रिएक्टेंट। और ये दोनों रिएक्टेंट का अगर मास है, इसका अगर एक है और इसका एक मास है, ठीक है, मतलब वन वन मोल, तो ये जो हमारे पास एच टू ओ निकल के आएगा ये बन जाएगा टू मोल का। मतलब कि जितना रिएक्टेंट के अंदर मास है, कितना मास है इधर टू मोल, मतलब कि हाइड्रोजन का एक मोल, ऑक्सीजन का एक मोल, मतलब टू मोल। और जो रिएक्टेंट के अंदर का जो मास है वो होगा हमारे इक्वल टू प्रोडक्ट के मास के इतना, मतलब कि mass neither be created nor be destroyed. इसको हम मास को क्रिएट भी नहीं कर सकते, मास को डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते। ये यहाँ पर सिंपल में कहता है हमारा law of conservation of mass. So कितना ईजी है ये एग्जाम्पल, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Total mass of reactant is equal to total mass of product. Reactant हमारे पास हाइड्रोजन है प्लस ऑक्सीजन है, इसका जो मास है वो है टू मोल का, वन वन मोल का। और बाद में जो एच टू ओ निकल के आया ये हमारा प्रोडक्ट है और इसका भी जो मोल है, जो मास निकल के आया वो है टू मोल। मतलब जितना मास प्रोडक्ट के अंदर, मतलब कि टू मोल प्रोडक्ट रिएक्टेंट के अंदर और टू मोल प्रोडक्ट के अंदर, मतलब जितना रिएक्टेंट के अंदर उतना ही प्रोडक्ट के अंदर mass can neither be created nor be destroyed during chemical reaction. ठीक है, तो ये कहता है हमारे law of conservation of mass. उसके बाद जो नेक्स्ट लॉ है हमको वो है लॉ ऑफ डेफिनाइट प्रोपोर्शन। ठीक है, तो लॉ ऑफ डेफिनाइट प्रोपोर्शन क्या बोलता है, देखो अ गिवन कंपाउंड, क्या बोलता है, a given compound always contain exactly the same proportion of element by weight. मतलब अगर वेट की बात करें तो किसी भी कंपाउंड के अंदर, ओके, अ गिवन कंपाउंड, जो कंपाउंड दिया गया है उसके अंदर क्या होता है, ऑलवेज कंटेन, हमेशा क्या रहेगा, exactly same proportion of element. Element का जो प्रोपोर्शन है वो सेम ही रहेगा बाय वेट। ठीक है, तो कैसे, ये जो चार्ट है इसके थ्रू आपको समझ में आएगा। सबसे पहले है क्यूप्रिक कार्बोनेट, ये क्या है, तो एक सिंपल में कंपाउंड है। क्या है, कंपाउंड। अभी बात करेंगे बेसिक की कि कंपाउंड क्या होता है। ठीक है, तो कंपाउंड क्या होता है, सो दो एलिमेंट्स, ठीक है, एलिमेंट्स प्लस एलिमेंट्स, ये जो कंबाइन होंगे तो हमको मिलेगा कंपाउंड। एलिमेंट्स प्लस एलिमेंट्स जब कंबाइन होंगे दो एलिमेंट तो हमको मिलता है कंपाउंड। ये होता है कंपाउंड। और कंपाउंड के अंदर क्या होता है, दो एलिमेंट होते हैं। जैसे कि क्यूप्रिक कार्बोनेट क्या है, एक कंपाउंड है, इसके अंदर दो एलिमेंट कौन से है, एक है कॉपर, सेकंड है ऑक्सीजन। ठीक है, तो यहाँ पर जो क्यूप्रिक कार्बोनेट है हमारा, यहाँ पर दो एलिमेंट कंबाइन होके ये मिला है कंपाउंड, ये है हमारा कंपाउंड। इसके अंदर ये एक एलिमेंट है और ये एक एलिमेंट है, कॉपर एंड ऑक्सीजन। अभी देखो नेचुरल जो सैंपल है किसका, क्यूप्रिक कार्बोनेट का जो नेचुरल सैंपल है उसके अंदर जो कॉपर का परसेंट है वो है 11.35 और जो सिंथेटिक, नेचुरल बोले तो क्या, नेचर में जैसा क्यूप्रिक कार्बोनेट मिलता है वैसा के वैसा उसके अंदर का कॉपर का परसेंट वो है 11.35। और सेकंड है सिंथेटिक सैंपल। सिंथेटिक मतलब तैयार किया हुआ, आर्टिफिशियली हम तैयार करेंगे किसको, क्यूप्रिक कार्बोनेट को। तो जो नेचुरली है उसके अंदर भी जो कॉपर का परसेंट है वो 11.15 है और जो सिंथेटिक हमने बनाया है खुद से, आर्टिफिशियली बनाया है, क्रिएट किया है, उसके अंदर का भी जो परसेंट है वो है 51.35। मतलब कि कॉपर का परसेंट इसके अंदर का सेम है और ऑक्सीजन का भी सेम है। देखो 38.91, 38.91 और ये कॉपर एंड ऑक्सीजन ये दोनों मिला के बन गया हमारा क्यूप्रिक कार्बोनेट। और यहाँ पर सिर्फ इसका यही कहना है कि a given compound always contain exactly same proportion of element. यहाँ पर जो कंपाउंड है उसके अंदर जो एलिमेंट का प्रोपोर्शन है ना वो सेम रहेगा। मतलब जैसे कि क्यूप्रिक कार्बोनेट के अंदर जो नेचुरल एंड सिंथेटिक है ये दोनों के अंदर जो कॉपर एंड ऑक्सीजन का जो परसेंटेज है वो कैसा है, सेम है। वो कैसा है, परसेंटेज सेम है। Okay, percent of carbon, carbon का परसेंट देखो कितना है, 9.74 एंड 9.74, ये दोनों मतलब कि इसके अंदर क्या है, कॉपर, ऑक्सीजन एंड कार्बन, ये तीनों से मिलकर बना है हमारा क्यूप्रिक कार्बोनेट। और ये तीनों के अंदर जो परसेंटेज मिला है वो सेम है। मतलब अ गिवन कंपाउंड, इसको कंपाउंड क्यों कहा, बिकॉज ये एलिमेंट से बना है।
ऑलवेज कंटेन, यहाँ पर होते हैं exactly the same proportion of element, element का सेम ही प्रोपोर्शन होता है उसके वेट के थ्रू, किसके थ्रू, वेट के थ्रू, ठीक है। ये होता है हमारा क्यूप्रिक कार्बोनेट का एग्जाम्पल मैंने आपको बताया। यह है हमारा लॉ ऑफ डेफिनाइट प्रोपोर्शन, ठीक है, ये एल ए है, so law of definite proportion. तो लॉ ऑफ डेफिनाइट प्रोपोर्शन ये होता है हमारा सिंपल में अ गिवन कंपाउंड, लेकिन यहाँ पर आप ध्यान में रखो ये कंपाउंड है, ठीक है, कंपाउंड के अंदर a given compound always contain exactly the same proportion of element by weight, ठीक है। तो ये निकल के आया हमारा लॉ ऑफ डेफिनाइट प्रोपोर्शन। उसके बाद है लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। अब देखेंगे लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन क्या कहता है, ठीक है। तो देखो लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन क्या कहता है। सबसे पहले है when two elements A and B, देखो अभी when two elements A and B, ये ए एलिमेंट एंड ये बी एलिमेंट क्या करेंगे, form more than one compound. A element and B element combine होके दो कंपाउंड फॉर्म करेंगे, मतलब more than one, more than one compound ये फॉर्म करेंगे। And the masses of element B that combine with the mass of A, मतलब कि जो मास ए का जो हमारा, मतलब कि मास ऑफ एलिमेंट बी जो कंबाइन हो-, हुआ है मास ए के साथ, और always in ratio of small whole number, वो ऑलवेज रहेंगे एक स्मॉल होल नंबर के रेशियो के अंदर। सो, कैसे, तो देखो सिंपल में हमने क्या बताया सबसे पहले, when two elements A and B form more than one compound, मतलब कि हमको सिंपल में ये स्टार्टिंग में ही बोलना है कि when two elements A and B form more than one compound, one compound से ज़्यादा कंपाउंड फॉर्म करेंगे, मतलब टू कंपाउंड फॉर्म करेंगे, ठीक है। एंड देन तब क्या होगा, the masses of element B that combine with the mass of element A are always, ये दोनों का रेशियो जो है वो स्मॉल होल नंबर निकल के आएगा। कैसे देखो, यह हाइड्रोजन जो है वो यहाँ है, यहाँ पर क्या है, कंप एलिमेंट ए है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इसका कलर चेंज करता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। सो जो ये हाइड्रोजन है ये है एलिमेंट ए और ये ऑक्सीजन है एलिमेंट बी, ये हाइड्रोजन है एलिमेंट ए और ये, ये है बी, ठीक है। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो अभी ये क्या है, तो दो हमारे पास क्या निकल के आए हैं एलिमेंट्स है, और ये एलिमेंट्स कंबाइन होके इन्होंने क्या बनाया, क्या बनाया इसने, कंपाउंड बनाया, बिकॉज ये क्या होता है, कंपाउंड होता है। लेकिन कितने कंपाउंड बनाए, मोर देन वन, मतलब कि मोर देन वन, ठीक है, मोर देन वन कंपाउंड्स इन्होंने बनाए। And the mass of element B, जो मास होगा एलिमेंट बी का वो एलिमेंट ए के साथ, देखो एलिमेंट बी का मास एलिमेंट ए के साथ कैसा होगा, स्मॉल होल नंबर होगा। बिकॉज यहाँ पे देखो आप, ये ऑक्सीजन का मास एंड हाइड्रोजन का मास निकालो, ठीक है। अभी देखो ऊपर में क्या था, 60 ग्राम था, ये देखो ऑक्सीजन एंड ऑक्सीजन, ये देखो ये 60 ग्राम अपॉन 32 ग्राम, और ये देखो Two gram upon two gram, ठीक है। मतलब कि ये सिंपल में जो हाइड्रोजन का मास है वो टू ग्राम टू ग्राम, इसका है sixteen gram upon thirty two gram, ठीक है। तो ये कैसा निकल गया है, one upon two, because sixteen into sixteen into two हो गया थर्टी टू, मतलब कि वन इज टू टू। ये क्या है, सिंपल में एक होल नंबर है, मतलब ये दोनों का जो मास निकल के आया वो कैसा है, होल नंबर है, ठीक है। हाइड्रोजन का मास कितना है, यहाँ पर देखो सिक्सटीन ग्राम, सबसे पहले सिक्सटीन ग्राम, उसके बाद है थर्टी टू ग्राम। ये जो है वो किसका, ऑक्सीजन का मास है, ठीक है। ये जो है वो हाइड्रोजन का मास है, वो ये टू पॉइंट टू, तो वो एक ही है। तो सिंपल में यहाँ पर हमको ये समझ में आया कि जब दो एलिमेंट्स कंबाइन होते हैं और दो, दो से ज़्यादा, मतलब कि जब दो एलिमेंट्स कंबाइन होते हैं तो एक से ज़्यादा कंपाउंड फॉर्म करते हैं, तब वो दोनों कंपाउंड के अंदर जो मास होए, कंपाउंड ए के अंदर का एलिमेंट बी का मास एलिमेंट ए के साथ, वो जो रहेगा वो रहेगा एक स्मॉल होल नंबर के साथ, ये नंबर शो करेगा, जैसे कि यहाँ पर वन इज टू टू है, ठीक है। तो ये कहता है हमारा लॉ ऑफ मल्टीपल प्रपोर्शन। उसके बाद नेक्स्ट देखो Gay Lussac law of gases volume. उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है गे लुसैक लॉ, ठीक है। तो गे लुसैक लॉ क्या कहता है, देखो गे लुसैक लॉ देखो ऑफ गैसेस वॉल्यूम, गैस का वॉल्यूम, व्हेन गैसेस कंबाइन, जब गैसेस कंबाइन होते हैं, are produced in chemical reaction, chemical reaction में प्रोड्यूस होते हैं, and they do so in a simple ratio by volume. और वो क्या करते हैं, सिंपल में हम उसको वॉल्यूम से लिखते हैं। And provided all gases are at room temperature and pressure, ये प्रोवाइड होते हैं सभी के सभी gases are at the room temperature and pressure. So when gases combine और produced in a chemical reaction they do so in a chemical ratio by volume. मतलब कि वो वॉल्यूम से क्या होते हैं, सिंपल में कंबाइन होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं केमिकल रिएक्शन, बिकॉज जो वॉल्यूम से वो सिंपल में यहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। ये है हमारा Gay Lussac law of gases volume, ठीक है। ये गे लुसैक लॉ एटीन जीरो एट के अंदर इन्होंने ये यहाँ पर लॉ दिया, ठीक है। तो बुक में है, थोड़ा आप पढ़ सकते हो, ठीक है। ये जो बेसिक चीज़ है। उसके बाद है Avogadro law, Avogadro law equal volume of all gases at the same temperature. इनका जो कहना है वो देखो क्या कहना है इनका। सो गे लुसैक जो एवोगैड्रो लॉ है ये देखो, equal volume of all gases at a same temperature, same temperature के अंदर जो गैसेस के वॉल्यूम रहेंगे इक्वल, टेम्परेचर एंड प्रेशर, दो यहाँ पर कंडीशन है। सबसे पहले है टेम्परेचर देने pressure, contain equal number of molecule. मतलब अगर हमारे पास ईच एक देखो equal volume of all gases at same temperature, हमारे पास क्या है, इक्वल वॉल्यूम है गैसेस का, और उसके अंदर जो है टेम्परेचर क्या है, सेम है, same temperature with the same pressure, ठीक है। मतलब कि टेम्परेचर एंड प्रेशर दोनों क्या है तो सेम है, ठीक है, ये दोनों सेम रहेंगे। और इसके अंदर जो फिर बाद में क्या रहेगा, contain equal number of molecule, जिसके अंदर जो मॉलिक्यूल रहेंगे वो कैसे रहेंगे, इक्वल रहेंगे। मतलब कि equal volume of all gases at same temperature, जो इक्वल वॉल्यूम है ऐसे गैसेस का, वो जो सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर पे उसके अंदर सेम नंबर के मॉलिक्यूल रहेंगे। मतलब कि देखो सबसे पहले है equal volume Okay, equal volume of gases, equal volume of gas ये जो अब रहेगा तो तब कब, जब सेम टेम्परेचर रहेगा, सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर रहेगा, तब इसके अंदर जो है वो रहेंगे इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, ठीक है, तब उसके अंदर रहेंगे इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल। जब इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैस क्या करेंगे, सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर पे इसके अंदर इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स रहेंगे। ये तीनों लाइन के अंदर ये पूरा एवोगैड्रो का लॉ है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आपको ये समझ में आ गया है। ये है हमारा एवोगैड्रो लॉ। उसके बाद देखो यहाँ पर, यहाँ पर इसका एग्जाम्पल भी है थोड़ा समझने के लिए। One volume of hydrogen and one volume of hydrogen and one volume of oxygen, और निकल के आया two hydrogen, uh, two volume of, uh, water vapour. तो देखो two hydro, two volume of water vapour यहाँ पर निकल के आया, मतलब कि जो दो वैल्यू है हमारे सिंपल में लॉ क्या कहता है कि जब कभी दो गैसेस कंबाइन होते हैं इक्वल वॉल्यूम के, ठीक है, तो अभी यहाँ पर दो गैसेस है। सबसे पहला कौन सा, ये हाइड्रोजन गैस है, ठीक है, यह है हाइड्रोजन, उसके बाद ये है ऑक्सीजन, ठीक है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों जो गैसेस है, ये एच टू ये ओ टू, ठीक है, तो ये दोनों गैसेस जब कंबाइन होंगे, ठीक है, तो कंबाइन होंगे इक्वल वॉल्यूम के रहेंगे, ये दोनों भी इक्वल वॉल्यूम के है बिकॉज इसका साइज जो है वो सेम है। देखो आप इक्वल वॉल्यूम, वॉल्यूम पता है ना आपको, सो वॉल्यूम जो है वो इक्वल वॉल्यूम के ये है। कौन कौन से, एक है हाइड्रोजन, सेकंड है ऑक्सीजन, इक्वल वॉल्यूम क्या है, और इससे जो निकल के आएगा नेक्स्ट प्रोडक्ट हमारा, ठीक है, ये उसके अंदर रहेंगे, इसके अंदर रहेगा इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल। यही तो हमारा कहना है एवोगैड्रो लॉ का, मतलब कि जब दो एलिमेंट, दो गैसेस वॉल्यूम रिएक्ट होते हैं सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर में, तब इसके अंदर इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं। मतलब कि यहाँ पर देखो two volume of water vapours है, one volume of oxygen, one volume of hydrogen and one volume of hydrogen, ये दोनों मिला बिकॉज ये एच टू डायटोमिक होता है ना, हाइड्रोजन कैसा होता है, डायटोमिक होता है। सिंपल में हमारे पास निकल के आया एच टू ओ, बिकॉज ये एच के दो है इसलिए दो वॉल्यूम और इसका एक ही वॉल्यूम, ये दोनों कंबाइन होके बन गया टू वॉल्यूम, ठीक है। तो ये हमारे पास निकल के आया टू वॉल्यूम। तो यह है हमारा सिंपल में two volume of hydrogen gases react with the one volume of oxygen to give rise two volume of water vapours, और वो देते हैं two volume of water vapour. जब एक वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन एंड एक वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन रिएक्ट होता है वन वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन से, ठीक है। तो ये है हमारा एवोगैड्रो लॉ का एग्जाम्पल, ठीक है। उसके बाद जो है नेक्स्ट देखो आगे, नेक्स्ट है डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। अभी देखेंगे डाल्टन एटॉमिक्स थ्योरी क्या कहती है, ठीक है, कैसी होती है, या फिर जो डाल्टन एटॉमिक्स थ्योरी है वो किसने दी एंड इनका क्या कहना है डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी का। सबसे पहला है in 1808 Dalton's publish a new system of chemical philosophy.
सो, डाल्टन जो एक, डाल्टन कौन है? एक साइंटिस्ट है, ठीक है। डाल्टन जो है वो सिंपल में कौन है? एक साइंटिस्ट है। और इन्होंने जो वो 1808 के अंदर क्या दिया? A new system of chemical philosophy, philosophy दी। किसकी? केमिकल की। केमिकल की कैसा? इन्होंने क्या बताया? In which he propose the following feature. इन्होंने फॉलोइंग फीचर को प्रपोज किया। कैसे? विच लैटर बिकम फेमस, और बाद में वो बन गई फेमस डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, ठीक है। बाद में वो क्या बन गई? फेमस डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, जो डाल्टन इस साइंटिस्ट ने दी थी 1808 के अंदर। और ये डाल्टन पब्लिश, उन्होंने पब्लिश किया था क्या? A new system of chemical philosophy, इस नेम से उन्होंने क्या किया? पब्लिश किया। तो देखो इनका क्या कहना है ये डाल्टन एटॉमिक थ्योरी का। सो डाल्टन एटॉमिक थ्योरी का कहना है matter consist of tiny individual particles called as atoms. जो मैटर होता है, मैटर बोले तो कौन सा भी एक रॉक का जो है वो टुकड़ा ले लो, रॉक का पार्ट ले लो, उसके अंदर जो क्या होते हैं? पार्टिकल होते हैं। ये पार्टिकल कैसे होते हैं? टीनी या फिर टाइनी बोल सकते हैं। टाइनी बोले तो होता है स्मॉल, ठीक है, स्मॉल इसके अंदर मॉलिक्यूल्स होते हैं। देन इंडिविजुअल, इजुअल, ये कैसे होते हैं? इंडिविजुअल होते हैं, मतलब कि ये दोनों से जो है कंबाइन होके नहीं रहते, इंडिविजुअली रहते हैं, ओके, फ्रीली रहते हैं। Particles called as atoms. So matter के अंदर जो टीनी बोले तो स्मॉल और इंडिविजुअल मैटर होते हैं, इंडिविजुअल जो पार्टिकल होते हैं मैटर के अंदर। मैटर क्या है? तो कुछ भी सब्सटेंस ले लो, अर्थ के ऊपर का वुड ले लो, स्टोन ले लो, सॉइल ले लो, ठीक है, उसके अंदर का जो स्मॉलेस्ट मतलब टीनी पार्ट रहेगा, टीनी पार्टिकल रहेगा, जो इंडिविजुअल पार्टिकल रहेगा, उसको हम क्या बोलेंगे? एटम्स बोलेंगे, ठीक है। तो ये एटम आपको समझ में आ गया। Then all the atoms of a given element have identical properties. अभी ये सेकंड इसमें जो आपको बताना है कि ये जो हमारा पास मैटर है, ठीक है, ये जो हमारे पास मैटर है, इसके अंदर क्या है? तो एटम है, और ये जो सभी एटम होंगे उसके अंदर सेम प्रॉपर्टीज होगा, सेम प्रॉपर्टीज को वो शो करेगा। जितने भी एटम इसके अंदर होंगे, ये इसके जो हमारा मैटर है इसके अंदर जितने भी क्या होंगे, पार्टिकल्स होंगे, उसको हम क्या बोलेंगे? एटम्स। जितने भी इंडिविजुअल टीनी पार्टिकल होंगे हमारे मैटर के अंदर उसको हम बोलेंगे एटम्स। और ये एटम्स की जो है वो यहाँ पर क्या आएंगे? आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज रहेंगी, सेम प्रॉपर्टीज रहेंगी एक एटम की दूसरे एटम के साथ, एंड इंक्लूडिंग मास, और मास भी उसका क्या रहेगा? सेम रहेगा। मतलब कि किसी मैटर के अंदर हमने जो एटम निकाले हैं, ठीक है, वो इसके अंदर मास भी सेम रहेगा और आइडेंटिकल प्रॉपर्टी शो करेगा एक एटम मैटर में का, ठीक है। मैटर में तो बहुत सारे हज़ारों एटम्स होते हैं, और एटम्स क्या है? तो मैटर में का सबसे छोटा एंड इंडिविजुअल पार्टिकल होता है, उसको हम तो एटम्स बोलते हैं। और atoms of different elements differ in mass, और ये बात आपको ध्यान में रखनी है, एटम्स डिफरेंट एलिमेंट के, डिफरेंट एलिमेंट्स के जो एटम्स होते हैं वो मास के अंदर डिफरेंट होते हैं, लेकिन सेम एलिमेंट्स के जो मैटर होते हैं वो सेम होते हैं, ठीक है। तो अभी देखो मैं आपको इजीली इसको समझाता हूँ, इसको पहले मैं इरेज कर देता हूँ ताकि जो है वो आपको समझ में आ जाए, ठीक है। सो देखो सबसे पहले क्या है, एटम्स, किसी भी, ये देखो मैटर का, ये है हमारा मैटर, और उसके बाद ये है हमारा मैटर बी, ठीक है, ये ऊपर का वाला है मैटर ए, ए वाला मैटर, ये बी वाला मैटर। सो मैटर ए के अंदर क्या रहेंगे, सिंपल में ऐसे मैटर ए के अंदर क्या रहेंगे, एटम्स रहेंगे, ठीक है, बहुत सारे लाखों एटम्स रहेंगे और इसके जो प्रॉपर्टी है वो कैसा रहेगा, सेम प्रॉपर्टीज रहेगा, सेम प्रॉपर्टीज, ठीक है। और उसके बाद जो हमारा मैटर बी होगा उसके अंदर भी एटम्स होगा, ठीक है, इसके अंदर भी लाखों हज़ारों एटम्स है और ये एटम हमारे मैटर ए का और एटम बी हमारे मैटर बी का, ये जो है एटम जो है हमारे मैटर बी का और एटम हमारे मैटर ए का, ये दोनों जो एटम है इसके अंदर डिफरेंट प्रॉपर्टीज रहेगा। क्या रहेगा, डिफरेंट प्रॉपर्टीज। मतलब का इसका जो मीनिंग यही है कि एक मैटर के जो एटम्स रहेंगे वो सिमिलर प्रॉपर्टीज शो करेंगे और अगर दो मैटर के एटम है तो वो डिसिमिलर प्रॉपर्टीज को शो करेंगे, ठीक है। यही कहना है डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी का। सो डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी ने सबसे पहले बोला कि जो मैटर होता है उसके अंदर छोटे से छोटे टीनी पार्टिकल्स होते हैं, उसको हम इंडिविजुअल पार्टिकल भी बोलते हैं और वो होते हैं एटम। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो एटम होते हैं सेम मैटर के वो सेम प्रॉपर्टीज़ को शो करते हैं और जो एटम होते हैं डिफरेंट मैटर के वो डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ को शो करते हैं, ठीक है। यही तो कहना था हमारा डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी का। उसके बाद उन्होंने क्या किया नेक्स्ट में, compounds are form, compounds form होते हैं लेकिन कैसे फॉर्म होते हैं, compounds are form when atoms of different element combine in a fix ratio. Compound form होता है, क्या फॉर्म होता है, कंपाउंड, ठीक है। तो कंपाउंड फॉर्म हो रहा है, कब फॉर्म हो रहा है, जब एटम्स कंबाइन हो रहे हैं। क्या कंबाइन हो रहे हैं, एटम्स प्लस एटम्स कंबाइन हो रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक वर्ड है combine in fixed ratio, fixed ratio के अंदर कंबाइन हो रहा है। जैसे ये एच टू के दो एटम एंड ये ऑक्सीजन का एक एटम और मिल रहा है हमारे पास एच टू ओ। इसका रेशियो यहाँ पर कैसा है, फिक्स्ड है, मतलब कि हाइड्रोजन के दो मॉलिक्यूल हमको लेने पड़ेंगे, दो मॉलिक्यूल नहीं बोलेंगे, दो एलिमेंट बोलेंगे, ठीक है। हाइड्रोजन के दो एलिमेंट और ऑक्सीजन के एक एलिमेंट लेना पड़ेगा और उसके बाद में हमको निकल के आएगा एच टू ओ, ठीक है। अगर इसको फिक्स नहीं लिया, इसको थ्री लिया तो नहीं चलेगा, ठीक है। इसका मतलब यही है कि हमको कंपाउंड फॉर्म करने के लिए, या फिर ये जो डाल्टन एटॉमिक थ्योरी का कहना था कि जो कंपाउंड है वो फॉर्म होते हैं जब दो एटम्स डिफरेंट एलिमेंट्स के कंबाइन होते हैं, बिकॉज ये एटम किसका है, हाइड्रोजन एलिमेंट का, ये एटम किसका है, ऑक्सीजन एलिमेंट का, ये दोनों कंबाइन हो गए लेकिन फिक्स्ड रेशियो के अंदर। कंबाइन होने से बात नहीं चलेगी, तो ये फिक्स रेशियो के अंदर होनी चाहिए और वो बाद में देंगे हमको एच टू ओ, मतलब कि ये हमको मिलेगा कंपाउंड, जो कि पहले ही हमने बोला कि compound are form when atoms of different elements combine in a fixed ratio.
उसके बाद नेक्स्ट है chemical reaction involve only three organisation of atom. Okay, so so यहाँ पर आप ध्यान में रख सकते हो chemical reaction involve only free organisation of atoms, ये फ्री होगा शायद यहाँ पर, free organisation of atom and atoms are neither created nor be destroyed, जो कि हमने पहले ही देखा था law of conservation of mass के अंदर, वो मास था सिर्फ, वहाँ पर क्या था, ये एटम्स की जगह पे मास था, मास आर नेदर भी, यहाँ पर एटम्स है, वहाँ पर मास था, ठीक है, एटम्स बोलेंगे, atoms are neither be created, atom को हम तैयार नहीं कर सकते, ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते in a chemical reaction. Chemical reaction के अंदर जो एटम्स होते हैं, एटम्स क्या है, किसी भी मैटर के, मैटर क्या है तो एक सब्सटेंस है, कौन सा भी, किसी भी सब्सटेंस के अंदर क्या होता है, सबसे छोटा पार्ट को हम एटम बोलते हैं, और ये एटम ना ही हम तैयार कर सकते हैं ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं in a chemical reaction. And Dalton's theory could explain all the laws of chemical combination. तो ये जो है वो डाल्टन्स थ्योरी जो है एक्सप्लेन कर सकती थी, कुड, ओके। सो यहाँ पर जो है वो सिंपल में जो है वो explain all the laws of chemical combination explain कर सकती है, लेकिन इन्होंने नहीं किया, ठीक है। तो यह है हमारी सिर्फ और सिर्फ डाल्टन एटॉमिक थ्योरी। इनके जो कितने स्टेटमेंट है, फोर है, ठीक है, one two and three and four. ये फोर जो हमने यहाँ पर नंबरिंग दी है ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान में रखने है, और सबसे पहले डाल्टन्स के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन देनी है, कब डाल्टन एटॉमिक थ्योरी दिया और सबसे पहले कैसे पब्लिश किया उन्होंने, वो वाला नेम, ठीक है। तो यह है हमारा डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे एटॉमिक मास। क्या देखेंगे, एटॉमिक मास। एटॉमिक मास क्या होता है, देखो एवरी एलिमेंट, ठीक है, every element has a characteristic atomic mass. Atomic mass क्या, क्या होता है, sum of the proton and neutron present in a nucleus of an atom is known as atomic mass. Atomic, किसी भी एटम के अंदर देखो सबसे पहले होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में होता है प्रोटॉन, एक होता है न्यूट्रॉन, एंड आउटर मोस्ट में होता है इलेक्ट्रॉन। हमको पता है इलेक्ट्रॉन के ऊपर निगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन के ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होता, मतलब न्यूट्रॉन चार्जलेस पार्टिकल होते हैं। और नंबर ऑफ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन के ऊपर कुछ भी चार्ज नहीं, इसके ऊपर प्रोटॉन चार्ज, इसको हम बोलेंगे एटॉमिक मास, एटॉमिक मास, ठीक है, number of proton plus neutron, जो कि कहाँ पर है, न्यूक्लियस में, present in nucleus of an atom, उसको हम बोलेंगे एटॉमिक मास। और ये एलिमेंट के अंदर एटॉमिक मास होता है, and atomic mass is, is mass of an atom, because ये होल कहाँ पर होता है, कॉन्सेंट्रेट न्यूक्लियस के अंदर होता है, मतलब कि होल मास जो होता है, atomic mass is the mass of an atom and it is actually very very small. और ये एक्चुअली कितना होता है, वेरी वेरी स्मॉल होता है, बहुत ज़्यादा छोटा होता है। For example the mass of one hydrogen atom, देखो एक हाइड्रोजन एटम का मास देखो कितना होता है। सबसे पहले हमने कहा क्या कि ये जो है बहुत ज़्यादा छोटा होता है, देखो one point six seven three six into ten raised power minus four gram, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा वन ग्राम से इतना ज़्यादा छोटा है कि बहुत ज़्यादा छोटा है, ठीक है।
बिकॉज हमने पहले ही बोला कि जो मास होता है एक्चुअल वेरी वेरी स्मॉल होता है। मास ऑफ वन हाइड्रोजन देखो, वन हाइड्रोजन एटम वो है one point six seven three six into ten to power minus twenty four gram, and this is very very small quantity and does not easy to measure. इसको मेजर करने के लिए इजीनेस नहीं आएगा, इजी नहीं जाएगा बिकॉज ये बहुत ज़्यादा स्मॉल क्वांटिटी है। And in the present system mass of an atom is determine, लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा छोटी क्वांटिटी, इसको मेजर नहीं कर सकते, तो फिर क्या करेंगे? अभी प्रेजेंट सिस्टम के अंदर जो मास होता है वो डिटरमाइन होता है relative to the mass of carbon 12 atom. Carbon 12 atom से उसका मास हम रिलेट करते हैं, ठीक है। कौन से एटम से? कार्बन 12। ये कार्बन 12 जो हमारा एलिमेंट है, ओके, एलिमेंट के साथ हम क्या कर सकते हैं, उस मास को क्या करेंगे, रिलेट करेंगे। देखो रिलेट करेंगे और हमको निकल के आएगा हमारे किसी भी एलिमेंट के एटम का मास। क्यों क्यों रिलेट करेंगे? बिकॉज जो एटम का मास होता है बहुत ज़्यादा छोटा होता है और वो डिफिकल्ट जाता है उसको मेजर करने के लिए। तो हम क्या कर सकते हैं, relative mass of carbon 12 atom use कर सकते हैं as a standard, and this has been agree upon in 1961 by IUPAC, ठीक है। IUPAC international union of pure applied chemistry, ये इसका लॉन्ग फॉर्म है। और ये जो है इनके अनुसार 1961 के अंदर इन्होंने कहा कि वो एग्री थे किसके साथ, स्टैंडर्ड यूनिट के साथ। मतलब कि किसी भी एलिमेंट के एटम का, एलिमेंट के एटम का, एटम क्या होता है, स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है, उसका अगर मास निकालना है वो डिफिकल्ट जा रहा है, तो हम रिलेटिव एटॉमिक मास जो थे, रिलेटिव एटॉमिक मास ये जो है वो कंसेप्ट यूज़ कर सकते हैं और carbon 12 atom as a relative atomic जो एलिमेंट है वो यूज़ कर सकते हैं। And in this system an atom of carbon 12 is, तो यहाँ पर देखो mass of exactly 12 lakh atomic mass of unit that is A M U, इसका यूनिट क्या है, ए एम यू इसका यूनिट है, ठीक है। तो ये A M U and all other atoms of other elements are given are relative atomic mass, इसको हम क्या बोलेंगे, relative atomic mass, other element के मास को, to that of the carbon 12, carbon 12 के अकॉर्डिंग के अंदर, ठीक है। तो ये सिस्टम क्या था, in this system an atom of carbon 12 is assign a mass of exactly, ये कार्बन 12 का जो मास है वो कितना रहेगा, 12 लाख एटॉमिक मास यूनिट, इसका यूनिट क्या है, ए एम यू है। And all other atoms of the other elements are given are relative atomic mass, और अदर एलिमेंट के मास कौन से फिर relative atomic mass, okay, to that of carbon 12, carbon 12 से रिलेटेड के अंदर। देखो आगे समझ में आएगा। आगे है atomic masses are express in A M U, A M U के अंदर वो एक्सप्रेस होता है। And one A M U is defined as, और वन वे ए एम यू हम किसको बोलते हैं, mass exactly equal to one twelve of carbon of, okay, mass, mass of one carbon 12 atoms. Mass exactly, ऐसा मास जो एग्जैक्टली इक्वल है, ठीक है। देखो अभी, अभी निकालता हूँ, अभी mass exactly equal to One twelve of one twelve of carbon atom, किसके अंदर? कार्बन एटम के अंदर, ठीक है। One twelve of carbon twelve atoms. Later on the exact value of atomic mass unit is gram. उसके बाद जो है वो ग्राम्स निकल के आया, वॉज एक्सपेरिमेंटली इस्टेब्लिश, वो एक्सपेरिमेंटली इस्टेब्लिश किया। सबसे पहले हम किसके अंदर उसको ए एम यू इसका, इसके अंदर हम उसको एक्सप्रेस कर सकते थे, ठीक है, एक्सप्रेस करते थे एटॉमिक मास को, ठीक है। तो यह है हमारा एटॉमिक मास। उसके बाद है average atomic mass. Average atomic mass क्या होता है, उसके बाद जो है नेक्स्ट देखेंगे हम मॉलिकुलर मास, उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे फार्मूला मास, उसके बाद देखेंगे मोल, ठीक है। तो ये सभी हम क्या करेंगे इसके अंदर देखेंगे। उसके बाद मोलार मास देखेंगे एंड जो है वो बाद में सिंपल में ये सभी हमको देखना है इस चैप्टर के अंदर, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हमारे जो रह हुआ है, हम जिससे स्टार्ट कर रहे थे वो देखते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हमने देखा था यहाँ पर मतलब कि एटॉमिक मास हो गया हमारा, देखो एटॉमिक मास हो गया। अब देखेंगे एवरेज एटॉमिक मास, ठीक है। तो एवरेज एटॉमिक मास देखो क्या होता है। एवरेज एटॉमिक मास देखो, many naturally occurring elements exist as mixture of more than one isotope. देखो आइसोटोप क्या होता है, same number of same number, okay, same atomic number but different atomic mass number. ऐसे एलिमेंट्स के अंदर जिसके अंदर सेम एटॉमिक नंबर तो सेम है लेकिन एटॉमिक मास नंबर डिफरेंट है, उसको हम बोलेंगे isotope. And isotopes having different atomic masses. देखो डिफरेंट एटॉमिक मास होता है इसके अंदर लेकिन एटॉमिक नंबर सेम होता है, ओके। सबसे पहले यहाँ पर देखो ये कैसा क्या होता है, ये न्यूक्लियस होता है, इसके अंदर प्रोटॉन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं, आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन होते हैं। So sum of number of proton and electrons present in an atom is called as atomic number, इसको हम बोलेंगे एटॉमिक नंबर। और sum of the number of proton plus neutron present in, ठीक है, present in and nucleus is called as atomic mass number, ठीक है। एटॉमिक मास नंबर किसको बोलेंगे, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन के addition, and proton and electron के एडिशन को हम बोलेंगे atomic number. Atomic mass number जो होता है ऐसे एलिमेंट के अंदर सेम नहीं होता, एटॉमिक मास नंबर डिफरेंट होता है, और जो एटॉमिक नंबर होता है वो सेम होता है, उसको हम बोलेंगे आइसोटोप्स। और ये देखो the atomic mass of such element is weight average atomic mass. और ऐसे एलिमेंट का जो एलिमेंट्स आइसोटोप्स है, मतलब जिसके अंदर एटॉमिक नंबर तो सेम है और एटॉमिक मास नंबर डिफरेंट है, तो उसका एवरेज एटॉमिक मास निकाला जाता है, okay, masses of its isotopes, उसके आइसोटोप्स का, taking into account the atomic masses of isotopes and their relative abundance, that is percent occurrence, okay, मतलब कितने परसेंट में वो ऑकरेंस होता है उससे निकाला जाता है उसका average atomic mass, and this is called as average atomic mass of an element, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देखो, carbon has following three isotopes, okay, with relative abundance and the atomic masses as shown against the each of them. Carbon के कितने आइसोटोप्स होते हैं, थ्री आइसोटोप्स होते हैं। ठीक है, अभी देखो सिंपल में यहाँ पर निकल के आया है। From the above data the average atomic mass of carbon, carbon का जो एवरेज एटॉमिक मास है वो कैसा है, ट्वेल्व यू, मतलब कि 98.892 अपॉन 100 प्लस ये वाली क्वांटिटी प्लस ये, ठीक है, उसके बाद ये, और ये तीनों क्या है, तो सिंपल में इसके कार्बन के क्या है, आइसोटोप्स है, ठीक है। तो ये फर्स्ट वाला, ये सेकंड वाला एंड थर्ड वाला, ठीक है। And two into ten to power ten upon hundred is equal to twelve point, देखो twelve point zero one, okay. Similarly average atomic mass for the other element can be calculated. Average क्या होता है, सिंपल में ज़्यादा एंड कम, इसके बीच में क्या होता है एवरेज, वो होता है एवरेज एटॉमिक मास किसी भी एलिमेंट का, ठीक है। तो सिंपल में वो आपको समझ के लेना है। उसके बाद है next molecular mass. Molecular mass क्या होता है, molecular mass of substance is the sum of average atomic mass of all the atoms of elements which constitute the molecule. So molecular mass क्या होता है, सिंपल में आपको ध्यान में रखना है। Molecular mass of substance is a sum of average atomic mass. Sum of किसकी सम, एवरेज एटॉमिक मास की sum of all the atoms of element. Elements के अंदर जो सभी एटम्स है उसके अंदर एवरेज एटॉमिक मास की जो उसकी एडिशन है, मतलब कि molecular mass of substance is क्या है, sum of average atomic mass of the all of the atom of element. सभी एटम के एलिमेंट के अंदर का जो एटम है उसका एवरेज एटॉमिक मासेस अगर निकालेंगे, उसकी सम करेंगे, मतलब एडिशन करेंगे, तो हमारे पास निकल के आएगा molecular mass and which constitute the molecule. और इससे क्या होता है, मॉलिक्यूल बनता है। Molecular mass of substance is the mass of one molecule of that substance relative to the mass of one carbon twelve. One carbon twelve atom से हम क्या कर सकते हैं, उसको करते हैं, उसको रिलेट कर सकते हैं। देखो अभी it is obtain by the multiplying average atomic mass of each element by the number of atoms and adding them together. देखो सबसे पहले हम किस, अ, मल्टीप्लाई कर सकते हैं एवरेज एटॉमिक मास को किसके साथ, by the number of its atoms, okay, उसके एटम्स के साथ, एंड एडिंग देम टुगेदर, उसको दोनों को हम क्या करेंगे, मिलाएँगे, ठीक है। किस किस को मिलाएँगे, देखो सबसे पहले है एवरेज एटॉमिक मास को, okay, multiplying average atomic mass of each element by the number of atoms, ये दोनों को क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई करेंगे एंड एडिंग देम टुगेदर, उनको ऐड करेंगे। देखो अभी for example the molecular mass of carbon dioxide that is C O two, carbon dioxide is, देखो one average atomic mass of carbon, सबसे पहले average atomic mass of carbon निकालेंगे plus two average atomic mass of oxygen. क्यों हमने यहाँ पर टू क्यों लिया, बिकॉज ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल है, इसलिए average atomic masses of oxygen ये two, okay. So average atomic ये सबसे पहले एक, बिकॉज ये, अ, कार्बन का एक ही मॉलिक्यूल है इसलिए वन, और इसका जो एवरेज एटॉमिक मास है वो है ट्वेल्व पॉइंट जीरो उसके बाद ये टू, बिकॉज ये हाइड्रोजन के ऑक्सीजन के टू मॉलिक्यूल है इसलिए टू, एंड जो इसका एवरेज एटॉमिक मास है ऑक्सीजन का वो है सिक्सटीन पॉइंट जीरो यू, और निकल के आया हमारे पास फोर्टी फोर पॉइंट जीरो यू, ठीक है। तो ये जो है वो क्या है सिंपल में हमारा यहाँ पर निकल के आया मॉलिकुलर मास, ठीक है। तो मॉलिकुलर मास कैसे निकल के लाया हमने, सबसे पहले एवरेज एटॉमिक मास को जो है वो हमने क्या किया, इंटू टू किया, बिकॉज एवरेज एटॉमिक मास दोनों एलिमेंट का लिया, लेकिन ये एक एलिमेंट है इसलिए एक, और ये दो एलिमेंट्स हमने लिए बिकॉज ये ओ टू है इसलिए दो एलिमेंट, इसलिए यहाँ पर लिखा दो, और हमारे पास निकल के आया मॉलिकुलर मास, ठीक है। बहुत ज़्यादा ईजी। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो देखो फार्मूला मास, ठीक है। फार्मूला मास किसको बोलेंगे, देखो formula mass, some substance such as sodium chloride, कौन सा, N A C L, that is sodium chloride, do not contain discrete molecule. कौन से मॉलिक्यूल, डिस्क्रीट मॉलिक्यूल उसके अंदर नहीं होती है एज द कंस्टिट्यूएंट यूनिट, मतलब अलग मॉलिक्यूल नहीं होती इसके अंदर। इसके अंदर एन ए सी एल होता है, do not contain discrete molecule as the constituent unit, बाकी का constituent unit as a discrete molecule इसके अंदर नहीं होती है, सिर्फ एन ए सी एल मतलब कि सोडियम क्लोराइड इसके अंदर होता है, सोडियम के एटम एंड क्लोरीन के atoms. And in such a compound, ऐसे कंपाउंड्स के अंदर जो कैशायन होगा या फिर कशायनिक मतलब कि सोडियम और अनायनिक, कशायनिक बोलो तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है और सोडियम के ऊपर होता है पॉजिटिव चार्ज, एंड जो अनायनिक होता है जिसके अंदर निगेटिव चार्ज होता है वो हो गया क्लोराइड मतलब सी एल निगेटिव, इसके ऊपर होता है निगेटिव चार्ज। ये देखो entities are arrange in three dimensional structure, इनको थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर के अंदर ये अरेंज होते हैं, ठीक है। And in sodium chloride the crystal one N A plus, ये एन ए प्लस या फिर एन ए प्लस कशायन आयंस जो है वो surrounded by six C L ions, ठीक है, बिकॉज क्लोरीन के मतलब कि वन जो है वो सोडियम आयन जो है वो सिक्स क्लोरीन निगेटिव आयन से सराउंडेड होगा and all at the same distance from it and vice versa, और ये सेम डिस्टेंस से क्या होंगे यहाँ पर दूर दूर होंगे, ठीक है, सोडियम क्लोराइड के अंदर, ठीक है। एन ए का कितना रहेगा, एक, one N A plus ion surrounded by six chlorine ions, and therefore N A C L is a formula used to represent a sodium chloride. और इसलिए हम क्या कर सकते करते हैं तो एन ए सी एल जो है ये फार्मूला यूज करते हैं सोडियम क्लोराइड को रिप्रेजेंट करने के लिए, बिकॉज यहाँ पर देखो था वो it is called as a molecule, और इसलिए हम इसको मॉलिक्यूल बोलते हैं बिकॉज ये दो एलिमेंट से बना है एन ए एंड सी एल से। Similarly a term formula mass is used for such ionic compounds instead of the molecular mass. So molecular mass जो है वो हम यूज़ नहीं कर सकते आयोनिक कंपाउंड्स के अंदर, आयोनिक कंपाउंड्स के अंदर हमको फार्मूला मास यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। तो ये होता है हमारा फार्मूला मास। इसके अंदर क्या करना पड़ता है देखो, इसके अंदर है कि जैसे सोडियम क्लोराइड के अंदर जो है वो डिस्क्रिप्ट सब यूनिट नहीं है कौन सा भी, और इसके अंदर जो कशायनिक सोडियम है और जिसके बाद अनायनिक क्लोराइड है, इसके अंदर वो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है इसका। और ये सोडियम क्लोराइड जो होता है वो क्रिस्टल है एंड वन सोडियम आयन जो होता है वो सिक्स क्लोरीन आयन एटम आयन से सराउंडेड होता है एट द सेम डिस्टेंस से from it and vice versa, ठीक है। And therefore N A C L okay is the formula use to represent a sodium. Sodium chloride को रिप्रेजेंट करने के लिए हम एन ए सी एल जो है वो इस्तेमाल करते हैं, बिकॉज एन ए सी एल जो है वन एन ए मतलब sodium is surrounded by six ions, ठीक है, एन ए सी एल, ठीक है। उसके बाद जो है वो इसलिए ये नॉट अ मॉलिक्यूल, ये आयोनिक, आयोनिक मॉलिक्यूल है, okay, it is not a molecule, it is ionic molecule. So term जो मॉलिक्यूलर फार्मूला निकल के आया है वो आयोनिक कंपाउंड्स के लिए निकल के आया है, ठीक है। ये मॉलिक्यूल नहीं है, ये कंपाउंड्स है, ठीक है। तो ये कंपाउंड है कौन सा, एन ए सी एल, और ये आयोनिक कंपाउंड के अंदर हम मॉलिक्यूलर मास नहीं यूज़ करते, इंस्टेड ऑफ मॉलिक्यूलर मास हम यूज़ करते हैं मॉलिक्यूलर या फिर मॉलि फार्मूला मास, ठीक है, फार्मूला मास हम यूज़ करते हैं। तो उसके बाद जो नेक्स्ट देखो, the formula mass of a substance is the sum of atomic masses of the atoms present in the formula, ठीक है। तो ये कैसा है, देखो फॉर्म, देखो मॉलिक्यूलर जो फार्मूला मास है सब्सटेंस का वो कैसे निकालेंगे, sum of atomic masses of atoms, मतलब कि देखो atomic masses of atoms plus उसके बाद है, सो हमारे पास जो फार्मूला है उसके अंदर एटॉमिक मासेस ऑफ एटम्स के हम निकालेंगे, that is N A C L, N A का atomic mass and C L का एटॉमिक मास, ठीक है। एन ए का atomic mass plus C L का एटॉमिक मास, ये दोनों का एटॉमिक मास निकल के बाद जो निकल के आएगा हमारे पास उसके एडिशन करेंगे तो निकल के आएगा फार्मूला मास। एडिशन क्यों करेंगे, बिकॉज यहाँ पर देखो सम है, sum of atomic masses of atoms present in the formula, formula के अंदर जो भी एटम्स है उसके एटॉमिक मास के एडिशन करेंगे तो हमारे पास निकल के आएगा फार्मूला मास। उसके बाद है मोल, ठीक है। अब देखेंगे कि मोल क्या होता है। So expressing large count objects is made easy. So किसी भी बड़ी चीज़ को अगर एक्सप्रेस करना है, एक्सप्रेस करना है लार्ज काउंट को, तो यूजिंग हम quantitative objective such as dozen and gross, हम क्या कर सकते हैं, डजन का इस्तेमाल कर सकते हैं और ग्रॉस का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। डजन, ग्रॉस, सो डजन जो है इसके अंदर कितने एलिमेंट्स होते हैं या फिर ऑब्जेक्ट्स होते हैं, डजन के अंदर ट्वेल्व। हम बोलते हैं ना कि एक डजन जो है वो बनाना दे दो तो उसके अंदर कितने आते हैं, तो ट्वेल्व आते हैं। तो डजन के अंदर जो नोटबुक है, डजन नोटबुक मतलब कि वो आता है ट्वेल्व नोटबुक्स। तो ग्रॉस जो है आपको यहाँ पर ढूंढना है, ठीक है। ग्रॉस मतलब कि कितने का ग्रुप वो आपको ढूंढना है, ठीक है। ये आपके ऊपर देता हूँ मैं ग्रॉस, आप गूगल पे डालोगे तो इजीली समझ में आएगा और वो डालने से आपको जो है वो ज़्यादा देर तक याद रहेगा, ठीक है। तो ये ग्रॉस का आप देखो कि कितना होता है, ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। तो बड़ी सी बड़ी जो ऑब्जेक्ट होती है उसको हम इजी वे के अंदर, अ, हम उसको देने के लिए हम क्या कर सकते हैं, क्वांटिटेटिव का इस्तेमाल करते हैं, क्वांटिटेटिव ऑब्जेक्टिव्स।
क्वांटिटेटिव बोले तो क्या, नंबर के फॉर्म में, ठीक है, नंबर के फॉर्म में। डजन, अगर 12 पेयर है, 12 के अमाउंट में कोई है तो हम उसको डजन बोलते हैं, सिंपल में एक वर्ड से हमने उसको डिनोट कर दिया। And you know that even a small amount of any substance contain very large number of atoms और मॉलिक्यूल्स। और आपको पता है कि कोई भी स्मॉल अमाउंट, ओके, छोटी सी चीज़, लेकिन उसके अंदर क्या रहेगा, उसके अंदर रहेगा very large number of atoms और मॉलिक्यूल्स। उसके अंदर लार्ज नंबर ऑफ एटम्स रहेंगे या फिर मॉलिक्यूल्स रहेगा। Then we use the quantitative objectives, और उसके तब हम क्या करेंगे, क्वांटिटेटिव ऑब्जेक्टिव यूज करेंगे, और वो होगा सिंपल में हमारा मोल, ठीक है। मोल कौन होगा, तो जब कोई स्मॉल अमाउंट ऑफ सब्सटेंस रहेगा, कौन सा भी स्मॉल अमाउंट रहेगा उसके अंदर, लेकिन large amount of atoms and molecules रहेगा, और उसको क्वांटिटेटिव ऑब्जेक्टिव में एक्सप्रेस करने के लिए हम मोल का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। और वो होगा mole to express a large number of sub microscopic, large number of sub microscopic बोले तो छोटे होते हैं, and entities like the atoms, atoms के तरीके जैसे कि आयंस है, जैसे कि इलेक्ट्रॉन्स है, उसके बाद जो है प्रेजेंट इन अ सब्सटेंस, और उसको यहाँ पर एक्सप्रेस करने के लिए हम मोल का इस्तेमाल करेंगे। किसको एक्सप्रेस करने के लिए, एटम्स को एक्सप्रेस करने के लिए, आयंस को, इलेक्ट्रॉन्स को, ओके, प्रेजेंट इन सब्सटेंस। और इसकी डेफिनेशन देखो क्या है, 1 mole is amount of substance. 1 mole क्या है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है, ऐसा सब्सटेंस जिसके अंदर देखो that contain as many entities और पार्टिकल। एंटिटीज बोलो तो क्या होता है, particle, many particle as a, okay, देखो as there are atoms in exactly 12 gram of a carbon, that is 12 isotope. मतलब कि देखो particles as there are atoms in exactly, atoms है एग्जैक्टली कैसे 12 ग्राम, मतलब कि हम 12 ग्राम को लिख सकते हैं 0.012 ग्राम, ठीक है, 0.012 gram of the carbon minus twelve isotope, इसके रिलेटेड में उसको हम बोलेंगे मोल, ठीक है। ये होगा हमारा सिंपल में मोल। देन अभी इसका एग्जाम्पल देखेंगे, देखो इसके बाद आपको समझ में आएगा। Let's us calculate the number of atoms in a, देखो मतलब 12 lakh gram of carbon minus carbon 12 isotopes के अंदर, and mass of carbon 12 atoms determine by the spectrometer. Spectrometer से हमने डिटरमाइन किया है इसका, ये निकल के आया है। Mass of 1 mole of carbon atom निकल के आया है 12 gram, and number of atoms in 12 gram निकल के आ गया है 12, ठीक है। तो अभी देखो हमारे पास निकल के आ गया, सबसे पहले ऊपर में हमने लिखा 12 ग्राम पर मोल, ठीक है, अपॉन ये निकल, ये क्या लिखा हमने यहाँ पर, जो कार्बन का जो एटम का जो हमने क्या निकाला था determine by the mass spectrometer, वो निकल यहाँ पर दे दिया, ओके, ग्राम पर, मतलब कि, मतलब कि हमने नंबर ऑफ एटम्स लिखे सबसे पहले, एंड उसके साथ ही साथ हमने कार्बन एटम का क्या लिखा, मास लिखा, जो कि हमने स्पेक्ट्रोमीटर से डिटरमाइन किया था। तो ये था 12 ग्राम पर मोल अपॉन 1.99 nine two six four eight into ten raise to power twenty three gram per mole, ठीक है। इसको अगर कैलकुलेट करेंगे तो निकल के आएगा zero point six point zero two two one three six seven into ten raise to power twenty three atoms पर, पर मोल, ठीक है। तो ये निकल के आया हमारे पास, क्या निकल के आया हमारे पास, क्या निकल के आया, ये देखो सिंपल में ये निकल के आया। Thus a mole is amount of substance that contains, और ऐसा मोल है वो जिसके अंदर ये इतना सब्सटेंस रहेगा या फिर इतना पार्टिकल रहेगा, इसका इतना वो पार्टिकल है ये रहेगा वन मोल, ठीक है। तो वन मोल कितना रहेगा, six point zero two two one three six seven into ten to power twenty three, ये निकल के आएगा हमारा one mole, such as atoms, molecules and ions. Note that the name of the units is a mole and the symbol for the unit is M O L. तो इसका जो यूनिट है वो यहाँ पर देखो, बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। बच्चे क्यों कंफ्यूज होते हैं, बिकॉज ये देखो ये मोल एम ओ एल ई ये इसका यूनिट का नेम है, लेकिन इसका सिंबल एम ओ एल है, ठीक है। तो इसका सिंबल क्या है, M O L, M O L इसका सिंबल है, इसका यूनिट का नेम है एम ओ एल ई। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये बात आप अच्छे से ध्यान में रखो। ओके, सो ये एग्जाम्पल है कुछ one mole of oxygen atoms, okay, उसके बाद है one mole of water molecules and one mole of sodium chloride, ये सभी निकल, निकला, निकाले हुए हैं, बाकी कुछ नहीं। उसके बाद है मोलार मास, ठीक है, मोल हमको समझ में आ गया। अभी मोलार मास क्या होता है, the mass of one mole of a substance, एक मोल का मास सब्सटेंस का in grams is called as molar mass, grams के अंदर, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे, मोलार मास। देखो the mass of one mole of the substance in a grams is called as its molar mass. Grams के अंदर एक मोल सब्सटेंस का उसका जो है ग्राम्स के अंदर हमने अगर निकाला उसको तो होगा molar mass. And the molar mass of any element in a grams is numerically equal to the atomic mass. जो मोलार मास होता है किसी भी एलिमेंट का न्यूमेरिकली वो इक्वल होता है atomic mass of that of element in U, मतलब ये देखो ये एटॉमिक मास। देखो मोलार मास क्या है, तो देखो ये देखो सबसे पहले एलिमेंट हाइड्रोजन का मोलार मास क्या है, तो 1.0 ग्राम मोल माइनस वन, ठीक है, ऐसा लिखते हैं हम इसको मोल को। तो ये भी ये 1.0 ये क्या है, इसका एटॉमिक मास है, ठीक है। सिंपल में ऐसा लिख हम बोलते हैं बिकॉज ऊपर में हमने यहाँ पर पढ़ा है, क्या पढ़ा है देखो, the mass of one mole of a substance और एलिमेंट और कंपाउंड इन अ ग्राम, ग्राम के अंदर एक मोल का मास वो हो गया molar mass. And molar mass of any element in a gram, जो ग्राम के अंदर एलिमेंट के अंदर हम लिखते हैं मोलार मास किसी भी सब्सटेंस का, न्यूमेरिकली इक्वल टू, न्यूमेरिकली इक्वल होता है एटॉमिक मास के बराबर of that element in U, बोलो तो एटॉमिक मास, ठीक है। इसलिए यहाँ पर देखो 1.0, ये 1.0 एटॉमिक मास निकल के आया, ये 12.0, ये 12.0 एटॉमिक मास निकल के आया, और ये 6.0, 6.0 ग्राम मोल भी हमने लिखा, वो न्यूमेरिकली एटॉमिक मास ही होता है, ठीक है। ये कार्बन का और ये ऑक्सीजन का एटॉमिक मास निकल के आया। उसके बाद देखो सिमिलरली क्या है, similarly molar mass of any substance existence as the Poly atomic molecule, molar mass जो होता है किसी भी सब्सटेंस का वो एग्जिस्ट होता है एज अ पॉली एटॉमिक। पॉली बोले तो होता है मेनी एंड एटॉमिक बोले तो होता है atoms. In a gram is numerically equal to the molecular mass, okay, formula mass in U. अभी सबसे पहले हमने देखा था मॉलिकुलर मास नहीं था, सबसे पहले हमारा क्या था, एटॉमिक मास था, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं उसको सिर्फ और सिर्फ एटॉमिक मास था हमारा, सिंपल में एटॉमिक मास। अभी एटॉमिक देखो मास नहीं है, अभी यहाँ पर है मॉलिकुलर मास। पहले कैसा था, मॉलिकुलर मास नहीं था, एटॉमिक मास था, अभी मॉलिकुलर मास है। देखो क्या कि जो पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है इन ग्राम्स, जब पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है, ये देखो H two, H two O, O two, N A C L, ये पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है, बिकॉज इसके अंदर जो पॉली है बोले तो मेनी एंड एटम्स, ठीक है, ये क्या होता है मेनी एटम्स इसके अंदर है, इसलिए हम इसको बोलते हैं पॉलीएटॉमिक। यहाँ पर देखो ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल है, ओ टू, ये एच टू, ये एन ए सी एल, ठीक है, इसलिए ये जो न्यूमेरिकली हम इसका मोल के अंदर लिखेंगे वही होगा उसका molecular mass, okay, molecular formula. देखो 18.0, ओके, वही है सिंपल में, लेकिन जो मॉलिकुलर वहाँ पर एटॉमिक मास था ये मॉलिकुलर मास ने उसकी जगह पर ले ली है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। और ये सिंपल में पॉली एटॉमिक मॉलिक्यूल के अंदर ही होता है। Then molar mass of oxygen atom, oxygen atom का है ये, ओके, इंटू सिक्स यू, ये क्या है तो एटॉमिक, एटॉमिक नंबर है ऑफ एटम, देखिए तो यहाँ पर निकल क्या है हमारे पास into ten to power twenty four gram, okay. So ये जो है वो यहाँ पर निकल के आया है हमारा सिंपल में 16.0, कुछ भी यहाँ पर टर्म है, ठीक है, वो आप ध्यान में रखो किताब से, यहाँ पर जो है वो यहाँ पर सिंपल में जो स्क्रीनशॉट है वहाँ पर नहीं आया, ठीक है, तो ये आप कर सकते हो, ठीक है। तो यह है हमारा सिंपल में मॉलिकुलर मास। उसके बाद है मोल्स एंड गैसेस। सो उसके बाद हमारे पास क्या है, मोल्स एंड गैसेस। तो देखो मोल्स एंड गैसेस क्या होता है। Many substance exist as a gases. So many substance exist as a gases. So बहुत सारे सब्सटेंस होते हैं वो gas as a gas exist करते हैं। एक गैस क्या है तो स्टेट ऑफ मैटर है। स्टेट ऑफ मैटर थ्री होती है, सॉलिड, लिक्विड, गैस, और गैस क्या है तो एक स्टेट ऑफ मैटर है। And if you want to find, अगर हमको फाइंड करना है क्या number of moles of gas, so ये गैस है, ये गैस के अंदर कितने मोल है, अगर ये फाइंड आउट करना है हमको तो क्या करना पड़ेगा, we can do this more convenient by measuring the volume rather than the mass of the gas. हम मास नहीं उसका मेजर करेंगे, हम हम क्या करेंगे, वॉल्यूम करेंगे। Volume, measuring the volume rather than the mass of gas, ठीक है। क्या मेजर करेंगे सबसे पहले उसका volume rather than the mass of gas. Mass of gas नहीं मेजर करेंगे। अगर हम हमको इस पार्टिकल या फिर इस हमारा जो ये सर्कल है या फिर ये ऑब्जेक्ट है इसके अंदर कितना मोल है, ये कैसा हमारा मॉलिक्यूल है, गैसेस मॉलिक्यूल के अंदर, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, वो है गैसेस मॉलिक्यूल।
ठीक है, गैसेस सब्सटेंस के अंदर अगर हमको उसके मॉलिक्यूल्स, अगर हमको उसके अंदर के जो मोल्स है, number of moles find out करने हैं, किसके, गैसेस के, ठीक है, गैसेस के अंदर का जो मोल है वो फाइंड आउट करना है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, वॉल्यूम मेजर करेंगे, करना पड़ेगा उसका, rather than the mass of gas. And chemist have deduced from Avogadro's law, और एवोगैड्रो लॉ बताया हुआ है chemistry लोगों, chemistry की पढ़ाई करने वालों ने कि 1 mole of any gas occupies a volume of 22.4 dm cube at the standard temperature 0 degree Celsius and pressure. हमने बताया था कि constant, constant pressure and constant temperature में क्या होता है, सेम नंबर ऑफ वहाँ पर मोल्स होते हैं। Okay, 1 atmosphere and S T P, तो नि-, कितना निकल के आएगा हमारे पास, two twenty two four D M cube, and the volume of 22.4 D M cube at S T P is known as a molar, uh, molar volume of a gas, और इसको हम बोलेंगे molar volume of a gas. और ये हमने किससे निकाला, हमने निकाला ये एवोगैड्रो लॉ से। एवोगैड्रो लॉ आप एक बार रिवाइज करो, आपको ये सो-, पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद है देखो नंबर ऑफ मोल, देखो number of moles of a gas कैसे निकालेंगे, volume of the gas at S T P, ठीक है। उसके बाद है volume, molar volume of gas. So thus the number of molar mass of gas is equal to N. Number of molar gas कैसे निकल के आएंगे, volume of gas at S T P upon molar volume of gas क्या है, मोलार वॉल्यूम ऑफ गैस है 22.4 D M cube mole minus 1, and number of molecules okay is equal to number of moles into ये निकल गया आएगा नंबर ऑफ मोल्स। अब नंबर ऑफ मॉलिक्यूल निकालने हैं, ठीक है, मॉलिक्यूल का हमको नंबर निकालना है, तो क्या होगा, number of moles, number of moles into 6.022 into ten raised to power 23 molecule mole पर, ओके मोल, ओके, और वो निकल के आएगा। Note, IUPAC has recently changed the standard pressure is equal to 1 bar under these new STP conditions that the molar volume of gas is 22, okay, molar volume of जो गैस था हमारा, जो कितना था पहले 22.4 dm cube था, वो बन गया हमारा 22.71 लीटर मोल, ओके, सो 20 लीटर 1 हमारा ये बन गया है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर चेंजेस हुआ है, I U P S C, I U P S C ने यहाँ पर चेंज किया है, I U P, I U P A C, I U P A C हम इसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो हमारा पार्ट, जो लास्ट पार्ट था, पार्ट नंबर 4, ये यहाँ पर ख़त्म होता है गाइज। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक करो, पार्ट 4 ख़त्म होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो और इस ये वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो ताकि उनको भी एक अच्छे वे के अंदर सीखने का मौका मिले, एक इजी नोट्स के साथ उनको पढ़ने का मौका मिले, बिकॉज टाइम कम है और पढ़ाई ज़्यादा करनी है, ठीक है। तो ऐसे ही धमाकेदार वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे गाइज, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.